गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, आज है DAY 35 और आज हम सीखेंगे हमेशा की तरह साइंस के 5 वर्ड। आज का हमारा पहला वर्ड है एटीपी। तो एटीपी क्या है इसके बारे में लिखा हुआ है, ये आप लोग पढ़ सकते हैं, ठीक है, क्लियर है बच्चों। आइए अब मैं आपको समझा देता हूँ कि एटीपी वास्तव में क्या है और इसको समझेंगे कैसे। आइए देखिए, एटीपी एक केमिकल सब्सटेंस है जिसका फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है बच्चों। अब ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है या फिर हम इसको क्यों पढ़ रहे हैं, तो ये एनर्जी देने का काम करता है। किस चीज़ का काम करता है? एनर्जी देने का। इसीलिए एटीपी को हम लोग बोलते हैं एनर्जी करेंसी। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि सर ये एनर्जी देने का कहाँ काम करता है, हमारे बॉडी में कहाँ? तो हमारे बॉडी में क्या है, सेल है, टिश्यू है, ऑर्गन है और ऑर्गन सिस्टम है, और उसके बाद ना हम लोग हैं यानी कि ऑर्गेनिज्म। तो बच्चों ये जो एटीपी है एनर्जी देने का काम करता है विद इन सेल, सेल में, ठीक है, यानी सेल में अगर एनर्जी का जरूरत होगा तो ये कहाँ से लेगा एनर्जी? एटीपी से। इसीलिए एटीपी को हम लोग बोलते हैं एनर्जी करेंसी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि सर एटीपी कैसे एनर्जी देता है। तो देखिए एटीपी में एक्चुअल बोला जाए तो फॉस्फेट बॉन्ड होते हैं, ठीक है, एडीपी और ये हो गया एक फॉस्फेट बॉन्ड। तो आइए इसको हम लोग और अच्छे से समझते हैं। एटीपी को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं एडीपी और एक फॉस्फेट बॉन्ड से जुड़ा हुआ। एक्चुअली इसमें 3 फॉस्फेट लिंकेज है, इसीलिए यहाँ पे ट्राई यूज किया गया है, ठीक है। इस पे जब एंजाइम हम डालते हैं एटीपेज, एटीपेज एंजाइम की उपस्थिति में ये टूट जाता है एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट और इससे एनर्जी विमुक्त होती है, यानी एनर्जी निकलती है। अब ये जो एनर्जी निकला यही हाई एनर्जी फॉस्फेट बॉन्ड के टूटने से एनर्जी निकलता है, इसीलिए हम लोग एटीपी को बोलते हैं एनर्जी करेंसी। आइए नेक्स्ट वर्ड देख लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्सोल्यूट जीरो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो ये क्यों इंपॉर्टेंट है, जितना भी टेम्परेचर आप लोग सुने हो ना, this is the coldest temperature. क्या मतलब इससे कम टेम्परेचर पॉसिबल ही नहीं है, मतलब this is the lowest possible temperature. अगर हम लोग टेम्परेचर की बात करें तो सबसे कम कितना टेम्परेचर होगा उसी को हम लोग बोलेंगे क्या, एब्सोल्यूट जीरो। देखो बच्चों प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है, थ्योरेटिकली हम लोग मानते हैं कि अगर टेम्परेचर रीच करेगा तो इतना तक जाएगा, और इस टेम्परेचर में किसी भी बॉडी का, किसी भी ऑर्गेनिज्म का, किसी भी चीज़ का हीट एनर्जी क्या हो जाएगा, जीरो। तो आपसे ऐसे भी पूछा जाता है कि वो टेम्परेचर बताइए जहाँ पे बॉडी के अंदर जितना भी मोशन है वो सीज कर जाए और उसका हीट एनर्जी जीरो हो जाए, ठीक है, तो वो टेम्परेचर हो जाएगा एब्सोल्यूट जीरो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि बच्चों ये कितना होगा, तो एब्सोल्यूट जीरो होता है बच्चों, ये केल्विन स्केल पे अगर हम लोग बात करें तो ये होता है जीरो केल्विन।
जीरो केल्विन। और सेंटीग्रेड या सेल्सियस स्केल पे हम लोग बात करें तो ये होता है minus two seventy three point one Celsius और सेंटीग्रेड। फ़ॉरेनहाइट में ये होता है minus four five nine point six seven, ठीक है। तो ये हो गया एब्सोल्यूट जीरो, इसके बारे में भी अब आप लोग सीख लिए। अगला टर्म हम लोग देख लेते हैं एसिड सॉइल। आइए अब समझे, जब हम पीएच की बात करते हैं तो पीएच या तो सात से कम होगा या सात से ज़्यादा होगा, ठीक है बच्चों। अब एक्चुअल सेवन पीएच नहीं देखने को मिलता है तो हम लोग मान के चलते हैं कि 6.5 और 7.5 के बीच का जो सॉइल होगा इसको हम लोग क्या बोल देंगे, न्यूट्रल। कहीं कहीं स्लाइटली एसिडिक टर्म भी यूज किया जाता है अगर सेवन से 6.5 के बीच में हो तो, और सेवन से 7.5 के बीच में हो तो स्लाइटली अल्कलाइन भी यूज किया जाता है। बट आप लोग मान के चलिए कि साढ़े छः से साढ़े सात के बीच में हो तो उसको न्यूट्रल सॉइल ही बोलिए। इससे कम हो जाएगा तो 6.5 तो एसिडिक सॉइल हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। <clears throat> उसी तरह अगर 7.5 से ज़्यादा हो जाएगा तो उसको अल्कली सॉइल बोलेंगे और न्यूट्रल सॉइल ये भी मैंने आपको बता दिया। तो ठीक है बच्चों, होप कि आज आपने टोटल कितना 5 वर्ड सीखा, जैसा कि डेली हम लोग सीखते हैं, ठीक है। तो आज का ये कंप्लीट हुआ। चलिए।